Hi guys, welcome to Oliveboard. और आज अपन इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं जो आज अपना CHSL का एग्जाम हुआ है ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर। लगभग सभी शिफ्ट के सारे क्वेश्चन तो मैंने नहीं लिए, लेकिन पर्टिकुलरली टाइप्स ले लिए हैं, सभी के टाइप उठा लिए, सिमिलर बस वैल्यू चेंज और वैल्यू चेंज करके सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं। बहुत ही ईजी पेपर था, पेपर में कुछ भी दम नहीं था। थोड़ा सा भी पढ़ने वाला स्टूडेंट अगर उसने थोड़ी सी भी प्रिपरेशन की है तो वो 25 क्वेश्चन विद इन 20 मिनट्स में सॉल्व कर सकता था। सो पेपर उस लेवल का आसान था और कुछ भी दम नहीं था पेपर में। मैं जो क्वेश्चंस दिखा रहा हूं आपको ये एग्जैक्टली आए हुए क्वेश्चंस हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड शिफ्ट के मिले जुले क्वेश्चंस हैं। सो अपन देखते हैं एक बाई एक और लगभग 15 से 20 तरह के आपको क्वेश्चन बताऊंगा, वही क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो आगे आने वाली शिफ्ट जिनका भी एग्जाम कल या परसों या आगे आने वाली सारी शिफ्ट में है, तो आप एक यहाँ से ओवरव्यू ले लें और उन चीजों को एक बार रिवाइज नहीं भी किया हो, जैसे सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल्स या सर्कल की दो तीन प्रॉपर्टी हो गई, कॉर्ड वगैरह की जो प्रॉपर्टी हो गई, वो सारी चीजें ध्यान देख लीजिए। और centre of triangles and similarity of triangles, इन पे क्वेश्चंस आ रहे हैं। और आपके अलजेब्रा से a a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, उनसे भी आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। ठीक है, तो अपन एक एक करके यहाँ पे क्वेश्चंस अभी डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं। क्लियर? चलिए, तो मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चन बता रहा हूं जो कि आया है, उसमें क्या दिया हुआ था, वो दिया था कि x minus two y equals to three दिया था आपका, और आपसे x square four y square की वैल्यू पूछा था और एक और कंडीशन गिवन थी x y equals to five दिया हुआ था। ठीक है, और आपसे ये पूछा हुआ था, एक ये क्वेश्चन था और एक आपका क्वेश्चन था cos of theta plus sine of theta upon दिया था cos of theta minus of sine theta से, और ये कितना दिया हुआ था एट। आपसे पूछा था कॉट थीटा की वैल्यू क्या होगी। क्लियर? ये सिंपल सा पूछा था, बहुत ही इजी। अगर आप x की जगह पे फाइव और y की जगह पे वन रखें तो यहाँ पे देखेंगे सेटिस्फाई हो जाएगा, five minus two equals to three. Direct यहाँ पे पुट कर देते कितना आ जाता, ट्वेंटी वन आपका आंसर आ जाता। सिमिलरली अगर यहाँ पे कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दोगे तो ऊपर क्या बचेगा आपका, ऊपर बचेगा two cos theta upon two sine theta, और सिमिलरली अपॉन वन करके अगर लगाएंगे कंपोनेंडो डिविडेंडो तो क्या आएगा नाइन बाई सेवन, और सिंपल यहां से आपका कॉट थीटा आ जाएगा। कॉट थीटा कितना आ जाएगा, नाइन बाई सेवन आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा कॉट थीटा का। क्लियर? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन थे। और आगे आप क्वेश्चन देखिए क्या क्या थे। एक क्वेश्चन पूछा था cos of x minus y कितना है, रूट थ्री बाई टू दिया है, और उसमें लिखा था sine of x plus y given था आपका वन बाई रूट टू। आपसे पूछा था x की value, what is the value of x। Obviously cos root three by two कब होता है थर्टी डिग्री पे, और साइन वन बाई रूट टू कब होता है फोर्टी फाइव डिग्री पे। डायरेक्ट अगर सॉल्व करेंगे यहां से, डायरेक्ट अगर सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा seventy five, that is thirty seven point five degree. कितना आ जाएगा thirty seven point five degree x की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर? इस इस तरह के क्वेश्चंस थे, आप खुद देख सकते हो कि कितने ज्यादा लो लेवल के क्वेश्चंस थे और इससे कहीं ज्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस तो मैं आपको कराया हूं SSC RRB Express पे। क्लियर? तो I think you are able to solve this kind of questions also, very very easy. Now come to this question.
It was given as a plus b plus c equals to 18 and uh, a cube plus uh, b cube plus c cube minus of 3abc आपको निकालना था। और एक और कंडीशन दी थी that is a b plus b c plus c a बराबर दिया था 107 के। आपको ये फाइंड करना था। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है guys, note it down that a plus b plus c, a plus b plus c का whole square minus of thrice of a b plus b c plus c a. Clear? Simple सा ये फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले में आप रखोगे आपका तुरंत से आंसर आ जाएगा। ठीक है, इस फॉर्मूले में आप इसकी वैल्यू रख दो, खत्म हो जाएगा। A plus B plus C की वैल्यू उठा के यहाँ पे रख दो, डायरेक्ट आपका आंसर मिल जाता है यहाँ से। सो आप खुद देखो कितने इजी इजी क्वेश्चन थे। एक क्या था, दिया हुआ था आपका rectangle, rectangle A B C D दिया था, rectangle A B C D in which diagonal is of length 12 and length is of length कितनी थी, 12 आपकी दी थी। आपसे पूछा था एरिया कितना होगा रेक्टेंगल का, एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपसे क्वेश्चन में पूछा था, एरिया ऑफ रेक्टेंगल पूछा था। 9 12 15 ट्रिपलेट बनाते हैं, so breadth will be 9, so area आपका 108। विद इन सेकंड ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। दिया था प्रिंसिपल आपका 3500, 35,000 और बोला था अमाउंट हो गया है ये प्रिंसिपल 45,000 में, और रेट परसेंट आपका गिवन था 10% पर एनम। टाइम आपसे पूछा था कि टाइम क्या होगा। सिंपल सी चीज है, सिंपल सी चीज है, कुछ भी नहीं करना था आपको। यहां से देखेंगे what was the interest, interest आपका था 10,000, कुछ नहीं करना था, जस्ट 10,000 वहां यहां से आपका ये कितना हो जाएगा 10,000, और यहाँ पे आपको डालना था आपका प्रिंसिपल, और इधर पे आपका क्या आ जाता, यहाँ पे आ जाता टाइम, यहाँ पे आ जाता आपका रेट, और यहाँ पे आ जाता आपका अपॉन में 100। क्लियर? ये सारी चीजें अगर आप यहाँ से सॉल्व करते तो डायरेक्ट आपको कितना मिल जाता, डायरेक्ट आपको कितना मिल जाता 20/7। कितना मिल जाता टाइम आपको, टाइम आपको मिल जाता 20/7 ईयर्स का। क्लियर? तो ये भी बहुत ही सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन था। फिर एक क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 7 हो गया अपना कि एज दी हुई थी, एज का ratio A ratio B, age और ratio of the ages of A A and B are 3 ratio 2, ratio दिया था एज का, <clears throat> एज का डिफरेंस दिया हुआ था 24 इयर्स। पूछा क्या था, ए की एज पूछा था after 3 years. Clear? After 3 years A की एज पूछा था, कुछ नहीं करना था इसमें भी। <coughs> टोटल कितना था ये आपका ए रेशियो बी कितना है 3 रेशियो 24, डिफरेंस कितना है 24। So what is the difference here, 1 unit, 1 unit की वैल्यू 24, ए की एज पूछा है कितनी हो जाएगी 72 ईयर्स।
एट्थ क्वेश्चन आपका क्या था, 6300 रुपीज को डिस्ट्रीब्यूट करना था, ठीक है। एक्स और वाई का जो डिस्ट्रीब्यूशन रेशियो गिवन था फाइव रेशियो सेवन गिवन था, वाई रेशियो जेड का डिस्ट्रीब्यूशन गिवन था एट रेशियो नाइन। आपको वाई का शेयर पूछा था, पूछा था वाई को कितना मिला। ऑब्वियसली आप यहां से एक्स वाई जेड का रेशियो निकाल सकते हो और एक्स वाई जेड के रेशियो से आप इजिली वाई कितना होगा उसको आप यहां से सॉल्व कर सकते थे। वेरी इजी क्वेश्चन। फिर पूछा था find the minimum value of, find the minimum value of eight cosec square A plus twenty five sine square A. इसका सबसे अच्छा फार्मूला होता है, फार्मूला क्या होता है, आ, ये ए होता है क्वांटिटी, ये B, when A is greater than B then minimum value आपकी होती है twice of under root A B. Clear, this is the formula for B cosec square A plus A sine square A, इसका फार्मूला होता है। सो यहाँ पे पुट कर दो एट एंड ट्वेंटी फाइव, आपका ये कितना आ जाएगा, आपका ये कितना आ जाएगा, ये आपका आएगा यहाँ से एट फाइव जा फोर्टी, एट टू जा सिक्सटीन, क्या आ गया आपका यहाँ से टू हंड्रेड और टू, that is twenty root two आ जाएगा। क्या आ जाएगा मिनिमम वैल्यू, ट्वेंटी रूट टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए, एक दिया हुआ था सर्कल, ठीक है, सर्कल वाज गिवन और इसमें सेंटर दिया हुआ था, बोल रहा था कि एक आपका जो सेक्टर है यहाँ पे एंगल कितना बन रहा है 108, सेंटर था, पूछा था सरकमफेरेंस पे बनने वाला एंगल कितना होगा, ठीक है, इसकी वैल्यू पूछी थी, जस्ट इसका आधा कितना बनेगा 54 डिग्री। क्लियर, बहुत ही इजी क्वेश्चन आए थे, क्वेश्चन में कुछ भी दम नहीं था। अगर आप देखो तो बहुत ही लो लेवल के क्वेश्चन, आप इतना आसानी से इन क्वेश्चन को कर दोगे कि आप विद इन सेकेंड्स में इन क्वेश्चन को फटाक से उड़ा सकते हो। तो क्या गिवन दिया था आपसे, वैल्यू पूछा था tan sixty minus tan fifteen degree upon one plus tan sixty degree tan fifteen degree, इसकी आपसे वैल्यू पूछा था। You know that what is the value of tan A minus tan B upon tan A plus tan B plus one, क्या होता है ये tan of A minus B, nothing but it is tan of A minus B. So यहां से क्या मिलेगा आपको, मिल जाता इसकी वैल्यू बेसिकली क्वेश्चन में पूछा था, क्वेश्चन जो था वो इसकी वैल्यू पूछा था, क्वेश्चन आपका सिर्फ इतना था और जो आपसे पूछा था अब इसको सॉल्व करना था, तो सिमिलरली ये क्या हो जाता tan of sixty minus fifteen हो जाता, that is tan forty five, that is कितना हो जाता वन, इसका आंसर हो जाता। क्लियर, बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन। लेंथ और ब्रेड्थ का रेशियो दे रखा था फाइव रेशियो टू, पेरीमीटर आपका दे रखा था, पेरीमीटर दे रखा था आपका रेक्टेंगल का 238, ठीक है, एक रेक्टेंगल गिवन था, रेक्टेंगल गिवन था जिसमें पांच और दो था, पेरीमीटर 238 था, तो फाइव टू कितना हो गया सेवन, एंड पेरीमीटर है तो एक बार और सेवन ऐड कर देंगे ये वाला पोर्शन, सो ये टोटल यूनिट होगी 14 और 14 की वैल्यू थी 238, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी 14 वन जा 14, 14 आपका सेवन जा कितना हो जाएगा।
आ, यहाँ से 14 वन जा 14, 17 आएगा, ठीक है, कितना आएगा, 1 यूनिट की वैल्यू यहाँ से 17 आएगी। लेंथ पूछा था, लेंथ पूछा था 17 फाइव जा 85, कितना आ जाएगा लेंथ आपका 85 आ जाएगा। क्वेश्चन में लेंथ ही क्वेश्चन में आपका पूछा था, ठीक है, लेंथ का यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में पूछा था, इतना पार्ट क्वेश्चन का था, ठीक है। लेंथ और ब्रेड्थ का रेशियो दिया था, पेरीमीटर रेशियो दिया था, आपसे लेंथ क्वेश्चन में पूछ रखा था। सिंपल सा है, पेरीमीटर आपका 14, ठीक है, 14 और आपका यहाँ से 14 सेवन जा यहाँ से 98, 14 वन जा 14, सेवन जा 98, 1 यूनिट की वैल्यू 17, सो लेंथ की वैल्यू आप 17 फाइव जा 85 इजीली वहां से सॉल्व करके निकाल सकते थे। फिर क्या क्वेश्चन दिया था, एक क्वेश्चन बहुत ही सिंपल आपका आया था, सेकंड शिफ्ट में रहा था ये क्वेश्चन, a प्लस बी इलेवन था, ए बी आपका 15 दिया था, a square plus B square आपसे पूछा था। अब बताइए इस तरह के क्वेश्चंस को कौन नहीं सॉल्व कर सकता। अरे सिंपल सा है, स्क्वायर कर दीजिए, दीज आर, और ऑलमोस्ट सभी शिफ्ट में बस वैल्यूज चेंज करके पैटर्न सिमिलर था, ठीक है। आपको एक एक क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है, सभी जो भी आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे अभी एग्जाम में उसमें बस वैल्यूज चेंज थी, बाकी टाइप ऑफ क्वेश्चंस सिमिलर थे, क्लियर। तो यहाँ पे a square plus B square की वैल्यू पूछा था, डायरेक्ट इसको स्क्वायर कर दो, 121 a square plus B square plus 30 कितना आ जाता है यहाँ से, आप 30 घटा दो कितना आएगा यहाँ से आपका 91 करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर आपका 90 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक और थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछा था, x cube plus y cube plus z cube पूछा था आपसे, 75 दिया था और एक्स वाई जेड की वैल्यू दिया था 15 और x plus y plus z आपका दिया हुआ था 10, इतना आपका दिया था, ये 10 है, ठीक है, 10 आपका दिया हुआ था। पूछा था आपसे, जो क्वेश्चन पूछा था वो पूछा था x square plus y square plus z square minus of x y minus of y z minus of z x, इसकी आपकी वैल्यू पूछा था। कैसे सॉल्व होता, फॉर्मूला होता है x cube plus y cube plus z cube minus of three a b c equals to x plus y plus z, ये वाली वैल्यू यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। ये होता है फॉर्मूला, सारी वैल्यूज आपको गिवन है, all values are given here, बस पुट कर देना है सारी वैल्यूज यहाँ से उठा करके, सारी वैल्यूज आपको यहाँ से उठा करके पुट कर देना है और जो ये डिजायर्ड रिजल्ट है जो यहाँ पे पूछा जाता दैट इज एक्स मैं बोलता हूँ, ये आपको पूछा था, ये आपको डायरेक्ट मिल जाता by using this formula. This was also very easy, very very easy question, clear. एक क्वेश्चन आपका क्या था, एक क्वेश्चन आपका बढ़िया पूछा था, बढ़िया क्या मतलब कंसेप्ट पे ही था, सेंटर ऑफ ट्रायंगल के कंसेप्ट पे पूछा था। ट्रायंगल है ए बी सी ट्रायंगल है, बोला था कि दो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट है एम एंड एन और इन मिड पॉइंट्स को आपने मिला दिया, ठीक है, इन मिड पॉइंट्स को आपने मिला दिया, ठीक है, इन मिड पॉइंट्स को आपने मिला दिया। तो पूछा था area of triangle, this is G, area of triangle M G N upon ratio of area of triangle A B C, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा था, clear. Area of triangles, area of triangles. So Obviously medians are there, these two points are the medians, medians, uh, where medians intersect, this point is centroid, and we know that by the theorem of centroid already. मैं ये पढ़ा भी रखा हूं, आप अगर SSC RRB Express channel पे जाके और ये चेक करें प्लेलिस्ट में ज्योमेट्री ऑफ ट्रायंगल्स में, तो मैंने पढ़ा रखा है कि डायरेक्ट ये थ्योरम होती है कि इसका जो एरिया का रेशियो होता है वो पूरे ट्रायंगल से कितना होता है, वन बाई ट्वेल्व होता है। सिर्फ देख के मारना था प्रॉपर्टी, क्योंकि अगर आप इनको भी मैच करोगे, लेट्स से कि ए पॉइंट से ये था मिड पॉइंट, सो ये वाला जो एरिया होता है, अगर मैं एल एम एन की एरिया की बात करूं, area, area of triangle L M N, ये होता है आपका one by fourth of area of triangle A B C, and ये जो रिमेनिंग एरिया है ये क्या है, ये one by third of M L और एन होता है। सो ओवरऑल कितना हो जाएगा ये छोटा वाला, one by twelve of triangle A B C. Clear, very easy, very simple question. अगर आप थोड़ा सा भी जानते रहे होते तो, और अगर मैं अपने क्लासेस की हुई होती सही से, तो वो वहां से आप इजीली इसको कर सकते थे, ठीक है। तो वही मैं कहता हूं कि जब भी कोई चीजें पढ़ाऊं तो क्लासेस छोड़ने की बजाय थोड़ा सा आप फोकस किया करो उन क्लासेस में। क्लियर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन दिया था, दो कॉर्ड इस तरह की इंटरसेक्ट कर रही थी, ए डी बी और सी पॉइंट दिया हुआ था, ठीक है। दो कॉर्ड इंटरसेक्ट कर रही थी किसी पॉइंट पी पे, और गिवन क्या था आपका, ए बी गिवन था 15 और आपका बी पी गिवन था कितना 9, सी पी गिवन था आपका 3, और आपसे पी डी की वैल्यू पूछी थी, पी डी की वैल्यू पूछी थी। कुछ नहीं करना था, बहुत ही ज्यादा इजी था। ये 9 है तो ये कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, because A B is 15। CP कितना दिया था 3, और ये वैल्यू आपसे पूछी थी। जस्ट कुछ नहीं, प्रॉपर्टी लगाना था, 6 into nine equals to three into x, कितना आ जाएगा यहाँ से, एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू आ जाती है आपकी 18। पीडी कितना हो जाता है आपका, 18 हो जाता है। ये भी विद इन सेकंड्स सॉल्व होने वाला क्वेश्चन था, बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन था, बहुत ही ज्यादा एकदम लो लेवल क्वेश्चन। क्लियर। एक और क्वेश्चन नोट करेंगे यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन तो नहीं कहेंगे लेकिन थोड़ा सा है, आप थोड़ा सा दिमाग लगा लो। एक सर्कल दिया हुआ था, बोला था कि रेडियस ऐसे आपका कुछ 90 डिग्री यहाँ पे एंगल बना रही है, और ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी है, और दिया हुआ था area of triangle A O B, area of triangle A O B दे रखा था 36। पूछा था सर्कल की area, find the area of circle. एक बार स्टूडेंट थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज हो सकता है कि कैसे फाइंड करेंगे। बहुत ही इजी था, क्वेश्चन में कुछ भी दम नहीं था। This is radius and this given as 90 degree, so what is the area here, half base into height equals to 36. What is the r square here, 72. Obviously what is the area of circle, pi r square, put the value of r square, 72 pi will be the correct answer to this question. क्या हो जाएगा, 72 pi will be the correct answer to this question. Guys तो यहाँ पे आपका ये खत्म होता है एनालिसिस। ऑलमोस्ट मैंने सारे टाइप के क्वेश्चंस जितने भी मुझे मिले थे और अच्छे क्वेश्चन।
यही आ रहे, वैल्यूज चेंज कर दो, शिफ्ट चेंज कर दो तो क्वेश्चन बदल जाएगा। क्वेश्चन ऑलमोस्ट इसी सिमिलर टाइप के हैं और मैं बता रहा हूं क्वेश्चन में कोई दम नहीं था। 25 के 25 क्वेश्चन इतने इजी थे कि अगर आपने थोड़ा सा ढंग से मेहनत की है और ढंग से पढ़ाई की है तो आप उन क्वेश्चंस को विद इन मैं कह सकता हूं 20 मिनट के अंदर खत्म कर देंगे। और एक थोड़ा सा और अच्छा लड़का जो सीजीएल एडवांस मेंस लेवल की प्रिपरेशन कर रहा, विद इन 15 मिनट्स ही वो 25 क्वेश्चन इजीली खत्म कर लेगा। तो जो जिनका कल एग्जाम है सभी को बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपने देख ही लिया क्वेश्चंस का लेवल क्या है, बस चिल होकर के एग्जाम में जाएं और एग्जाम को बहुत ही अच्छे ढंग से करके आएं। Thanks a lot guys, take care, have a nice day and bye bye.